उन्नाइनर कांडरी दक्टर सुकान्तों मजुद्धार मासाई भारत माता की अरे अमिशा जी आतो कस्टो करेखे नेशेन आसा हमेट दिबुरु करते केखे नेशेन आतो आस्ते आवाजा होएना जोरे बोलून भारत माता की महांदेशेर महांनेता नरंग बोदी नरंग बोदी अमिच्छा भारत माता की बंदगान आतके आमाके पारोंभिक बक्तप्बुर आखार जन्न दाइत्तो देया होएचे आपने आरा प्रोतिदिनी प्राई आमाके सोनेन होई तीभीते नहाई आपना दे सामने आतके मूल भक्ता माननियो ग्रिहो मंत्री जी एबंग आमरा सोभाग दो शाली जे आतके होरिदांपुर भिदान सबार पाथोर घाटार पत्रार मतो छोटो जाईगाते कुप छोटो ग्राम शेकाने माननियो ग्रिहो मंत्री अमी शाजी एशे चेन कोन ग्रिहो मंत्री जे डक्तार स्यमा पोषाद मुखार जी शप्न पुरण करे चेन काश्मीर तेके 370 दारा के बातिल करे दिये चेन ताके जोरे हाथ ताली भी आपनार सागोत जाना भेन आमादेल मुख्यो मंत्री माई माई बोलेन विजेबिन ने तारा बोहीरा गतो आमी माननिया मुख्यो मंत्री आतार दलबल के बोलते चाहे जे देखोन भारत बश्चो के आखोन आपनाराच चेनें नी डक्राश्यामाप्रशाद मुखार जेकन बागाली तार सपनो चिलो जे काश्मीर तेके 370 दारा उठे जाबे आर सेटा जेकन सपल करे चे सेटा माननिया प्रधान मंत्री नरें नमदी सपल करे चे माननियों सपल मंत्री नियों माननियों अमिस्षाजी सपल करे चेन एटा होच्चे भारत बर्शो आतके ताई तिनमुल कंग्रेस्ट कोन बुद्धी नापे एकरा हारुमित्र के पार्थी करे चे की चेनें तो आनो मित्यका चेनन दपने ना पार्टी कोले छे दाके ता तीनी निजेर पोरिबार छा राकी छो बले नी और मोदी जीर मत हमरा बोली जामादेर पोरिबारेर एक पोईशार उन्नोती होयेचे पाज बचरे खुजे राखान शुकांत मुझुम्दारेर मोदी जीर जमने 114 को जाके मोंत्री कोरेचेन तीनी आखन भोटेल लोगो बोल्चेन मेडिकाल कोलेज खुले देभेन अधर बोचो राके विश्चो बिद्धालाई तोयरी होयेचे एकने आक्ते इनुमार्स्तिती आक्ता इड़ गात्ते पारें देंदी आक्ता पाइखाना भात्त्युम्द्ध कोत्ते पारें नी विश्चो बिद्धाले तीनी आखन मानुस के भूल बोजात्थेन जे तीनी नाकी एकने मेडिकाल कोलेज खुले देभेन परिश्कार बोलेज भावता बाजी ते जाबेनना मेडिकाल कोलेज खुलार जोनना आमी चिठी दिये चिला मुक्ष मंद्री के आमें च्यालेंज कोची विपलब बाभु के जोदी खमो जाजा के मुक्ष मंतिर काशे पर्मिशन निये आशून दिलनी सरकारेर कास्त्ते के दूशो कोटी तीनशो कोटी चास्शो कोटी जतो ताका लागबे शुकांतो मोजुमदारेने देभे मानोने अमिश्याजी सामन समफजी समफजी सेस्टगे लावाई, आमले गारेनी दीछी आल दोवलोत्पुरे नेता मंतिरा आतोबार ह अल regular हम देशान देख़ फोतर देखोई है च आहाप्ता देशन FERस्तितुरृइज ते निये परे आमना आगा मिदीने आरो एक ओगु ताइ आम रा बार बार बोलची जह आगधी के आपना देश्टनाल हावे के चाल लेन बना नहोग वाएके दिल्ली चेंचालान नहोग कोलकाता चेल चालान नहोग सुदू ताइ नौइ सब काय आमना शुरू करे दिये थी अबशिस् मुख्यमंत्री कुलांगार, मुख्यमंत्री कुलांगार तके बले, मुख्यमंत्री जे गोरु पाचार करे, पाथोर पाचार करे, क्वाईला पाचार करे, तके कुलांगार बले, भाले कोरे देखून, आपनार आशे बाशे कुलांगार आशे। भारत माता की, भारत माता की, सबाई के नमस्कार मनों नियों ग्रिहा मंत्री एवाल भास न देवेन, होना का मिया मों तो न जल अच्छी, तार मुल्नोवान बॉक्टोब्बो, आमने शमने दाखार जुन्नों, जोरे हाथ दाली दिये, होना के शागो तो जाना, मेरे साथ बोलिये, भारत मता की, क्यों भाई, बालूर गाट वालों की आवाज को क्या हो गया है, मोदी जी को फिर से प्रदान मंत्री बनाना है या नहीं बनाना है, बंगाल में 30 सीटे पार करनी है या नहीं करनी है, तो ऐसी आवाद नहीं चलेगी, सभी माताएं बेने हाथ उटाएं, पिछे तक युवा हाथ उटाएं, पिछे भी हाथ उटाओ जरा, विजे के विश्वास की मुठी बिचो, मम्ता जी को जवाब देने के विश्वास की मुठी बिचो, और प्रचंद नवाद से बोलिए, बारत मता की, बारत मता की, मन्च उपर उपस्तिक, भारत यजन्ता पार्टी के यसस्वी प्रदेश अध्यक्स, और बालूर गाट के लोग प्रियब संसत सदस्य, डॉक्टर सुकांत मजमुदार जी, उत्तर माल्दा के स्रिमान खगेन मुर्मू जी, सी स्वरूप चोदरी जी, उज्वल दत्ता जी, मंगल पांडे जी, अमिताप चक्रवर्ती जी, सुवेंदू सरकार जी, सत्यनात रोय जी, डॉक्टर असक कुमार लाहडी जी, बूद्राइ टूडू जी, चिनमय बर्मन जी, जुयाल मुर्मू जी, गोविन मंडल जी, संकर्ज चक्रवर्ती जी, अभिषेक सिंधानिया जी, और आज, इस सभा में, इतनी बड़ी संख्या में, जहां तक नजर पड़े, लोग ही लोग दिखाई पड़ते हैं, इतनी बड़ी संख्या में आए हुए, प्यारे भाईयो, बैनो, माताओ, और मेरे जिगर के टुकड़े जैसे युवा मित्रो, आप सभी को नहस्कार, मैंने उतरते ही अध्यक्जी को कहा, कि बही जो भीड, बालूर गाट की सभा में आई है, अब करने को क्या बचा है, भाईयो और मैंनो, जब मैं यहाँ आया हुँ तब, बोल्ला काली मंदीर, देवी बुरा काली, नर्वर्या सिव मंदीर, और देवी दुर्गा को चर्णों में प्रणाम करकर मेरी बात की सुरुवाद करना चाहता है, मैं जब यहाँ आया हुँ तब, सही चुर्का मुर्मों, जिनोंने बांगलादेश मुक्ति युद में, भारत के जवानों की मदद करते हुए सही दी करी, उनको भी प्रणाम करता हूँ, और बंगाल की इस वीर भूमी पर आया हुँ तब, अंगिनत स्वातंत्र सेनानियों के साथ साथ, सुभास बाबु, नेता जी, और हमारे भाजपा के स्थापक अध्यक्त, स्यामा प्रशाद मुकर जी को भी प्रणाम करकर मेरी बात की बात, बलूर गाट में अभी बर्सी स्नान चल रहा है ना भाई, चल रहा है नहीं चल रहा है, स्नान करकर सिवजी की पूजा करते हो ना, मगर याद रखना स्नान करकर सिवजी की पूजा करकर 19 तारीक को कमल के निसान पर बड़े जनूम के साथ बटन दबाना है, डबाएंगे क्या, डबाएंगे, यह पूर एक सेक्टर के अंदर जो दारून गरीबी फेली है, इसके लिए इसके लिए अगर कोई जिम्मेदारी है, तो केवल और केवल कॉम्मिनिस्ट और त्रिनमुल कॉंग्रेस हैं, यहां का दई, तांट की साड़ी और मुखरा सिल्फ तीनों को अगर विश्व प्रसीद करना है, तो यहां बंगाल में भी बाजपा सरकार बनानी है और मोदीधी को भी लाना है। भाई और बेनो, 2014 में हम आये थे, बंगाल की जन्ता ने सिर्फ दो सिटे दी थी, फिर 19 में आये, आपने 18 सिटे दी, 19 में आपने 18 दी, तो मोदी जी 300 से ज़्यादा सिट से प्रदान मंट्री बने, अब 2024 में 18 से बढ़ा कर, 30 करनी है और 370 पार करना है। मुझे बताओ हो जाएगा ना, पक्का हो जाएगा, भाई और बेनो, हमारे सोनार बंगला को ममता दिदी ने बम धमाकों से गुंसा कर दिया है। सोनार बंगला को कट मनी से परिसान किया है, ब्रस्ताचार से परिसान किया है। और ससक्त भारत अगर बनाना है तो ससक्त बंगला बनाना पड़ेगा, ससक्त बंगाल बनाना पड़ेगा। भाई और बेनो, बेलूर गाट के भाई बताए मुझे, जहां तक घुषपेट चालू है, बंगल ससक्त हो सकता है क्या, जोर से बोलो हो सकता है क्या, घुषपेट बंग करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, जोर से बोलो करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, क्या ममता दीदी घुस्पेट बन करेगी क्या करेगी क्या वो घुस्पेट बन नहीं करेगी क्योंकि वो घुस्पेट यही तो उनकी वॉट बेंग है है या नहीं है तो घुस पेट बन कर सकते है नरेंद्र मोदी और बंगाल में भारतिय जनता पार्टी की सरकार कर सकती है भाई और बेनो आसाम की समस्या घुस पेट की ऐसे ही थी आसाम की जनता ने निनए किया भाजपा की सरकार बनाई और अब आसाम बॉडर से एक भी व्यक्ति घुस पेट नहीं कर सकता घुस पेट को हमने बंद कर दिया है और मैं आपको मोदी गेरंटी कहने आया हूँ तीज सिटे पार करा दो बंगाल में भाजपा सरकार बना दो परिंदा भी प्यार नहीं मारेगा किसी को गुश पेट हम नहीं करने देंगे भाई और वैनों ए बेलूर गाट वाले इतने सारे लोग है मुझे बताईये अहुद्या में राम मंदिर बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था अरे जोड़ चे बोलो बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था ये ममता दिदी ये कॉंग्रेस पार्टी ये कॉमिनेश ये सभी खटा मिलकर सतर सतर साल से राम मंदिर को अटका रहे थे भटका रहे थे लटका रहे थे शत्रा तारीक को राम नवमी है राम लल्ला का बठडे है और मोधी जी ने मोधी जी ने पाँची साल में केश का चुकादा भी आ गया भूमी पुजन भी हो गया और बाइस जन्वरी को भव्य राम मंदीर का निर्मान भी हो गया पांच सो साल के बाद राम लल्ला अपने भव्य घर के अंदर अपना बर्थडे मनाएंगे राम नवमी बनाएंगे भाहि और बेनो ये पार्टियों ने तुरुस्ती करण के लिए राम मंदीर को अब तक रोक कर रखा था मैं बंगाल की भूमी पर आया हूँ मुझे बताईए बंगाल की भूमी पर मैं आया हूँ सामा प्रसाज जी ने डारा 370 हटाने के लिए अपनी जान दे दी थी भाई और बेनो बेलूर गाट वालो मुझे बताओ ये जो कस्मीर है हमारा है या नहीं है जोर से बोलो है या नहीं है 370 हटनी चाहिए थी या नहीं हटनी चाहिए थी एक कॉंग्रेस त्रिने मूल सभी लोग विरोध करते थे मोधी जी ने 5 अगस 2019 को 370 को समाप्ट करकर कस्मीर को हमेशा के लिए भारत का बना दिया भाई और बेनो एक तूस्टी करें के कारण इन लोगों ने 570 को समाल कर रखा था मोधी जी ने उसको उखाड कर फैंक दिया ये 10 साल के अंदर नरेंद्र मोधी जी ने गरीब कल्याण के लिए धेर सारे काम करें 35 करोड गरीबों को गरीबी रेखा के बाहर लाया 80 करोड लोगों को मुप्त चावल देने का काम नरेंद्र मोधी सरकार ने किया 12 करोड स्वचालय बनाए 4 करोड लोगों को घर देने का काम किया 10 करोड लोगों को उजोला का कनेक्शन दिया और 14 करोड लोगों को नल से जल देने का काम नरेंद्र मोधी ने यहाँ बेलूर गाट वाले आये हैं मैं उनको पूछना चाहता हूँ मोदी जी ने देश बर में एक योधना करी है कि 5 लाग तक का सभी हेल्ट का खर्चा स्वास्त का खर्चा मोदी जी उठा रहे हैं देश बर के गरीबों को इसका फाइदा मिल रहा है बंगाल को नहीं मिल रहा है क्यूंकि ममता दिदी आई समान भारत योधना को नीचे तक नह ने आया हो एक बार तीन सो पार करकर मम्ता की सरकार को उखार दो सभी का पांच लात्त का पूरा इलाज मुप्त हो जाएगा आपके चावल में कोई कटोती नहीं कर पाएगा कोई कटमनी नहीं ले पाएगा कोई कोईले की तसकरी नहीं कर पाएगा कोई गव तसकरी नहीं कर पाएगा और कोई घुसपैट भी नहीं कर पाएगा यह बंगाल पस्चिम बंगाल के लोकों का है इन से कोई कंप्रोमाज नहीं होगा भाई और बेनो मुझे बताओ तीन तलाक हटाना चाहिए था या नहीं हटाना चाहिए था जोर से बोलो माताओ बेनो बोलो हटाना चाहिए था या नहीं हटाना चाहिए ममता दिदी नहीं चाहती तीन तलाक हटाएंगे भारतिय जन्ता पार्टी की नरेंद्र मोधी सरकार ने तीन तलाग को समाप्त करकर मुस्लिम बहनों को इसाथ न्याय करने का काम किया है भाई और बहनों एक कॉंग्रेस पार्टी को क्या हो गया है मेरी समझ में नहीं आ रहा है आज भी कहते हैं कि मुस्लिम पर्सनल लो होना चाहिए UCC नहीं होना चाहिए भाई और बहनों वो तो छोड़िये वो अपना मैनिफेस्टो निकालते है उपर तस्वीर ठाइलेंड की लगाते हैं पूरे भारत में एक भी तस्वीर नहीं मिलती इनको थाइलेंड की तस्वीर लगाते हैं मगर क्यूं लगाते हैं इसलिए लगाते हैं कि राहुल बाबा बार बार वहाँ vacation करने के लिए चले जाते है vacation करने के लिए भाई और बेनों ये पार्टियों का हमारे साथ देश के साथ देश के गरिबों के साथ की जनता को हाद जोड़ कर विनंती करने आया हूं हमने एक कानून पारित किया है C.A. का ममता दिदी बंगाल के लोगों को गुम्रा कर रहे हैं यह कह रही है कि आपने application किया तो आपका नागरिक्ता चला जाएगा अरे नागरिक्ता है ही नहीं ममता दिदी आपको क्या मालूम है मैं आज आपको कहने आया हूं डरे बगर जितने भी सरणार्थी आये है C.A. में application करे किसी पर कोई case नहीं होने वाला है कोई मुकदमा नहीं होने वाला है यह मोदी सरकार का कानून है इसमें कोई परिवर्तन नहीं कर सकता और ममता दिदी आपको जितना विरोध करना हो करो हम जितने भी हिंदू बहुत सीख सरणार्थी आये है उनको नागरिकता देंगे एह हमारा वादा है मैं ममता दिदी को पूछना चाहता हूं जो बंगाल से हिंदू सीख बहुत सरणार्थी आये हैं उनको नागरिकता मिलती है आपको क्या तकलीप हो रही हैं गुस पेठियों को लाल जाजम बिठा कर स्वागत करती हो रोहंग्या का स्वागत करती हो और दूसरी और जो हिंदू बहुत सीख सरणार्थी आये हैं उनको घुम्रा करे ही हो दिदी आपकी दाल नहीं गलने वाली है कि मोदी जी ने रूल्स नौटिफाइग कर दिये हैं बंगाल के सारे सरणार्थी भय मुक्त धोकर अपलाई करें आपका इस देश पर इतना ही अधिकार है जितना मेरा है आपका अधिकार इतना है सभी लोगों ने सभी लोगों ने एपलाई करना चाहिए भाई और बेनों तूष्टी करन की सिमा करने वाली ये पार्टी कुछ नहीं कर सकती अभी अभी मैं आज आपको बताने आया एक बंबलास्ट हुआ था 22 में भुपतिनगर में तीन लोग मारे गए मुझे बताओ भाई बंबलास्ट करने वालों को मजबूती से जैल की सलाकों के पिछे डालना चाहिए या नहीं डालना चाहिए जरा जोर से बताओ डालना चाहिए या नहीं जानना चाहिए इसकी जांच हाई कोट ने नाई एको दी और ममता दिभी नाई एक पर केस रिश्टर करकर बंब्लास्ट करने वालों को बचाना चाहती है ममता दिभी सर्म करो सर्म करो आप बंबलाश के आरोपियों को बचाना चाहती हो आप चिंता मत करिए बंगाल वालो हाई कौट ने नाईए को जात दी है सबको उल्टा लटका कर सीधा कर दिया जाएगा आप चिंता मत करिए कि बंगाल में एक जमाने में रविंद्र संगीत गुंजा करता था अब बंगाल में बम धमाकों की घुंज गुंजाई देती है बंगाल में एक भी इंडस्ट्री नहीं आती है विकास नहीं होता है पूरा देश विक्सित रस्ते पर आगे बढ़ गया हमारा बंगाल पिछड़ता जा रहा है समय आ गया है ये टीमसी के कटमनी वालों को जगे दिखाने का ये चुनाव है जो मोदी जी का चुनाव है मोदी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाने का चुनाव है और मित्रो मैं अंत में इतना कहना चाहता हूं मम्ता दिदी आप तो महिला मुख्य मंत्री हो एक बात मैं आपको पूछना चाहता हूं संदेश खाली जैसी सर्म नाग घटना में भी आप पुलिटिक्स कर रह सालों तक आपके नाग के नीचे महिलाओं पर अत्याचार होता रहा त्रिनमुल्क कॉंग्रेस के गुंडे अत्याचार करते रहे जब इसको पकड़ने गए इडी पर पत्राव किया जब हाई कोट में कहा तब सरंदर किया मैं आज मम्ता दिदी को पूछना चाहता हूं कु मगर पूरे मंगाल की माताएं बेहने यह देख रही है जान गई है कि आप संदेज खाली के गुनेगारों के साथ माताओ बेहनों मुझे बताओ संदेज खाली के गुनेगारों को जो बचाते हैं इनको कभी वॉट देना चाहिए क्या जोर से बोलो देना चाहिए कौन बच रहा है संदेश खाली के गुनेगारों को जोर से बोलो कौन बता रहा है त्रिनिमुल कॉंग्रेस को जिताने का मतलब है संदेश खाली की तरह अत्याचार करने की छोट देना और मोदी जी को जिताने का मतलब है सुनार बांगला की रचना करना है हमारे सुकान्तों मजमूदार जी और खगेन जी दोनों यहां से प्रत्यासी है मुझे बताईए प्रचंद भौमत से इनको जिताएंगे क्या जोर से बोलो जिताएंगे अहां आया हुआ हर व्यक्ति पांच वोट कमल पर डलवाएगा मैं माताओ बेनों को कहने आये हुँआ आपका चुनाव है संदेश खाली वालों को दंद देने का चुनाव है आप कमल के निशान पर बटन दबाएंगे क्या बटन तो जरूर दबाना मगर इतने जोर से घुसे से दबाना कि बटन बेलूर गाट में दबे और करंट कलकत्य में ममता दीदी को लगे आप जिताएंगे क्या 26 तारिक को भारी मत्दान करेंगे क्या कमल के निशान पर बटन दबाएंगे मोदी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाएंगे 400 पार कराएंगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाएंगे विजय के विश्वास की मुठी भींचे और प्रसंद आवाद से बोलिए बारत मता की बारत मता की वंदे वंदे जैश्री राम जैश्री राम प्रदाएंगे झाल झाल